रातों में billi ka rona क्यों माना जाता है अपशकुन? जाने क्यों मिलते हैं ये अशुभ संकेत। नमस्कार, मैं हूं Dr Sripati Tripathi. हमारे जीवन में घटने वाली कई घटनाओं को शकुन अपशकुन से जोड़कर देखा जाता है। शकुन शास्त्र में कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जो शुभ और अशुभ का संकेत देती हैं। शकुन शास्त्र में billi ka rona अपशकुन माना जाता है। billi ka rona कई अशुभ संकेत देता है। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से आखिर क्यों billi ka rona अपशकुन माना जाता है। billi ka rona कुछ गलत होने का संदेश देता है। माना जाता है कि बिल्ली घर में नकारात्मक ऊर्जा लेकर आती है। तंत्र मंत्र की साधना करने वाले बिल्ली को काली शक्ति का प्रतीक मानते हैं। बिल्ली का बार-बार घर में आना अशुभ माना जाता है। billi ke rone की आवाज़ बहुत डरावनी होती है। यह मन में भय पैदा करता है। बिल्ली अगर घर में आकर रोने लगे तो माना जाता है कि घर के किसी सदस्य के साथ अनहोनी होने वाली है। माना जाता है कि बिल्ली को भविष्य में होने वाली घटनाओं का आभास पहले से ही हो जाता है। बिल्लियों का आपस में लड़ना धनहानि और गृह कलह का संकेत देता है। बिल्ली का बाईं तरफ से रास्ता काटना भी अशुभ माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि इससे आप जिस कार्य के लिए कहीं जा रहे हैं वो सफल नहीं हो, होता है। बिल्ली घर में रखा दूध चुपके से आकर पी जाए तो ये धन नाश होने का संकेत होता है। वहीं दीपावली के दिन बिल्ली का घर में आना शुभ माना जाता है। माना जाता है कि इससे साल भर घर में धन का आगमन होता है। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।